प्लास्टिड्स जो हैं सेल ऑर्गेनेल्स होते हैं और ये ऐसे ऑर्गेनेल्स हैं जिसका एक तरह है, एक टाइप है chloroplast. तो chloroplast जो है वो मोस्ट कॉमन और मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेल है। ये chloroplast जो होते हैं मीजोफिल सेल्स में पाए जाते हैं, जो फोटोसिंथेटिक सेल्स होते हैं, और ये ग्रीन प्लांट्स और एल्गी में पाए जाएंगे। एक ये पॉलीसेड सेल है जिसमें देखिए कि बहुत अधिक नंबर ये chloroplast के पाए जा रहे हैं, जो डॉट्स देख रहे हैं ग्रीन कलर के, ये chloroplast हैं। और ये एक chloroplast का जो है डायग्राम है, सेक्शन है कि chloroplast कैसा दिखता है। Chloroplast जो है इनकी साइज थोड़ा सा mitochondrion से बड़ी होती है और ये साइज में five to ten mu M A length में होते हैं और इनका जो डायमीटर होता है four to six mu M होता है। इसमें एक डबल मेम्ब्रेन होगी, ये आउटर मेम्ब्रेन होगी और ये इनर मेम्ब्रेन होगी। तो ये आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन दोनों जो मेम्ब्रेन है वो लिपिड बाई लेयर की बनी होंगी। Chloroplast में जो आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के बीच में जो स्पेस है वो थोड़ा नैरो है और इनर मेम्ब्रेन जो है ये एक स्पेस को इनक्लोज करेगी जिसमें होमोजीनियस मैट्रिक्स भरा होगा, जिसको कहते हैं stroma. Stroma रहेगा जिसमें इसका जेनेटिक सिस्टम पाया जाएगा, डीएनए पाया जाएगा, आरएनए पाया जाएगा और राइबोसोम्स पाए जाएंगे। इसके जो राइबोसोम्स हैं chloroplast के वो सेवेंटी एस के हैं और जो साइटोसॉल में पाए जाएंगे राइबोसोम्स वो एटी एस के होंगे। तो थोड़ा सा इसकी साइज जो राइबोसोम्स की है वो छोटी है। तो पहला कंपार्टमेंट ये हो गया, दूसरा कंपार्टमेंट stroma हो गया और तीसरा कंपार्टमेंट जो है वो thylakoid space होगा या thylakoid lumen होगा। ये thylakoids होते हैं इसके अंदर और ये डिस्क लाइक स्ट्रक्चर होंगे और वो डिस्क एक के ऊपर दूसरा, दूसरे के ऊपर तीसरा, इस तरह से several dozen disc like structures जिनको thylakoids कहेंगे, ये स्टैक्ड रहेंगे। और ये डिस्क जो हैं, जो एक स्टैक बनाएगा उसको granum कहेंगे। यह एक granum है और ये दूसरा granum, ये देखिए इसमें जो है यह एक granum है और ये दूसरा granum है और एक granum दूसरे granum से इंटरकनेक्टेड है। ये देखिए intergrana thylakoid है या इसको stromal lamella भी कहेंगे। तो इनका आपसी कनेक्शन रहता है। तो इसकी ये थर्ड मेम्ब्रेन हो गई जिसको thylakoid membrane कहेंगे। जो आउटर मेम्ब्रेन है ये फ्रीली परमेबल है आयंस के लिए और मॉलिक्यूल्स के लिए। तो साइटोसॉल का जो कंपोजिशन होगा वो आ, इनके परमेबिलिटी के कारण इस स्पेस के भी आ, जो मॉलिक्यूल्स और आयंस होंगे सब बराबर रहेंगे कंपोजिशन में। जो इनर मेम्ब्रेन है ये आयंस और स्मॉल मॉलिक्यूल्स के लिए परमेबल नहीं रहेगी फ्रीली, ये रिस्ट्रिक्शन इम्पोज करती है, इसके थ्रू आयंस फ्री मूवमेंट नहीं कर पाएंगे, तो बहुत लिमिटेड मूवमेंट इसके द्वारा हो, हो पाता है जो कि सिग्निफिकेंट नहीं होता है। अगर हम इस एक granum का ऐसे सेक्शन काटें, ये तो थ्री डी स्ट्रक्चर है, अगर एक granum का हम ऐसे एक सेक्शन काट दें तो ये स्पेस इस तरह से इसके अंदर के दिखेंगे, जो स्पेस होगा thylakoid space, या इसको ल्यूमेन भी कहेंगे, हॉलो स्पेस इसके बीच में। थाइलेक्वाइड की मेम्ब्रेन जो है वो एक तरह से उस तरह से बिहेव करती है जैसे माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन बिहेव करती है। मतलब माइटोकॉन्ड्रिया के इनर मेम्ब्रेन में electron transport chain, oxidative phosphorylation और केमी ऑस्मोसिस होती है, और उस केमी ऑस्मोसिस के थ्रू एटीपी का प्रोडक्शन होता है। तो सिमिलर फंक्शन जो है वो थाइलेक्वाइड की भी मेम्ब्रेन करती है, chloroplast की इनर मेम्ब्रेन वो फंक्शन नहीं करती है जैसा कि mitochondrion की इनर मेम्ब्रेन करती है।